गुद मॉर्नीं सुरेंट तुदेटि अर मैंच परेंग जॉनागी जा चैप्टर शैप्टर सेवान शेप्यस अन पैटर्ण तोप्रेंगे जमाई नॉला बैज नंबर वनांडर स्टर्टी वन परेंगे फाला हमारा चैप्टर है शेप्टर के पार्टर्ण बच्चों, हमने हमारे अरली क्लास मतलब प्रिविएस क्लास में प्लेशेप और कर्ड शेप के बारे में पढ़ाया, okay? यहां पर हमारे इस चैप्टर में हम शेप के बारे में पढ़ेंगे लेकिन कौंशे शेप? line segment और curl line से बने हुए shapes के बारे में पढ़ेंगे ओके, so one number पे देखिए look at the four line solid shapes and write their names बच्चों यहाँ पे इन solid shapes के नाम हमें लिखना यह कौन सा shape है कोन, ओके, तो हम यहाँ पे कोन लिखेंगे, यह है cube, है ना, यहाँ पे cube लिखेंगे, यह क्या है cylinder, c-y-l-i-n-d-e-r ओके, यह क्या है spare, s-p-h-e-r-e और यह c-u-b-o-i-d ओके, यह क्या है, cube-e-d इस तरह से आपको लिखना है second number देखिए, find how many corners and sides each shape has बच्चों, इन shapes को कितने corners है और कितनी side है यह आपको लिखना, यह triangle है, इसको कितने corners है one, two, three, three corners है और one, two, three, three sides है इसमें four corners है, one, two, three, four और four side है, one, two, three, four ओके, यह कोन सा shape है बच्चों, यह hexedagon है, तो इसको one, two, three, four, five, six corners है, और three, four, five, six, six sides है, यह पेंटेगोन है इसको five corners है और यह five sides है ओके थ्री नमबर पे देखे बच्चो ड्रो द लाइन ऑप symmetry of the following figures बच्चो इन figures में आपको symmetry line draw करना है symmetry means क्या है फिर if the figure is folded in half form the dotted line हाँ अगर हम इन figure को dotted line से half करेंगे तो क्या होगा the two halves would be identical तो हमें समान two halves मिलेंगे है न बच्चो they will cover each other exactly और वो दोनो halves x दूसरे के उपर cover हो जाएंगे exactly ओके बच्चो इस तरह से हमें symmetry के लिए line draw करना है symmetry line draw करना है अब इस figure में कैसे हो